सो now olectra limited, अब देखिए यहाँ पर आपका ग्यारह सौ चौरानवे का लेवल आ चुका है और तेज गिरावट के बाद एक रिकवरी दिखी है और हो सकता है कि इस स्टॉक के अंदर बॉटम बन गया हो, क्योंकि आपका जो कॉम्पिटिटर है, आपका सिर्फ एक ही कॉम्पिटिटर है, वो है जेबीएम ऑटो, उसके अंदर हाई रिकवरी है और इसके साथ साथ वो ऑल टाइम हाई के बिल्कुल पास में है। और अभी आप अगर आप अपने आप को देखें तो आप ऑल टाइम हाई से काफ़ी दूर हैं। तो अभी अगर आप देखें तो चार्ट पैटर्न कुछ इस तरीके का है और काफ़ी बड़ी रेड कैंडल आपके सामने फॉर्मेशन हुई थी जिस दिन यहाँ पर जो है मिड कैप के अंदर, यानी परसों के दिन, परसों के दिन यहाँ पर जो है बड़ा ही ज़बरदस्त यहाँ पर जो है सेलिंग हमें दिखी थी और कुछ सेकंड्स के अंदर ही अंदर यहाँ पर जो है कई स्टॉक्स के अंदर लोअर सर्किट लगे, दस दस परसेंट के, बीस बीस परसेंट के, अगर आपने देखा हो दस बजे के आसपास। तो बहुत बड़ी गिरावट हमें देखने को मिली और उस गिरावट ने कई लोगों का बेनिफिट भी कराया। एक रियलिटी अगर देखें तो कई लोगों का बेनिफिट कराया, क्योंकि एक ही सेक्टर चमक के रह गया था, रेलवे डिफेंस, रेलवे डिफेंस यही चल रहे थे। अब ये कितना चलेंगे तो ये बात आ जाती है। तो ऐसी गिरावट में क्या हुआ है, यहां पर है आपका एक तो बढ़िया लेवल जो आपका एक सपोर्टिंग लेवल था, वहां से ये स्टॉक घूमा है। तीन चार्ट पैटर्न में आपको दिखाऊंगा यहाँ पर, वीकली, वन डे, और यहाँ से आपको काफी चीजें समझ में आएंगी। लेकिन फिलहाल जो है वो तीन एक कैंडल स्टिक अगर आप देखें तो बहुत बड़ा एक रेजिस्टेंस लेवल इसने फॉर्मेशन करके रखा है। यहाँ पर आप जो तीन ये कैंडल देख रहे हैं, इनका टॉप सेम है। ये आपका लेवल है बारह सौ चौरासी रुपये, बारह सौ चौरासी रुपये, और ये काफ़ी ज़्यादा डेंजरस लेवल होगा। और यहाँ पर जैसे ही हम एक मूव देखेंगे बारह सौ चौरासी तक, एक्चुअल में जब हमारी बात लास्ट वाली हुई थी तो मैंने आपसे कहा था बारह सौ सत्तर का रेजिस्टेंस लेवल है, ये क्रॉस होगा तो आपको एक अच्छा मूव मिलेगा। उसके ऊपर क्लोज ही नहीं हो पाए और तब से हमारी बात भी नहीं हुई, काफ़ी लंबे टाइम से हमारी बात भी नहीं हुई। तो वो यहाँ पर जो है वो यहाँ पर ये लेवल क्रॉस नहीं हुआ, लेकिन जब ये लेवल क्रॉस होगा तब जाकर बहुत बड़ा एक दमखम दिखेगा इस स्टॉक के अंदर। लेकिन फिलहाल जो है वो एक बहुत स्ट्रॉन्ग, आप बारह सौ चौरासी, बारह सौ सत्तर एक बहुत ही स्ट्रॉन्ग आप रेजिस्टेंस जोन कह सकते हैं इस स्टॉक के लिए। और देखिए मिड कैप की गिरावट ने आपको थोड़ा सा प्राइस जो है ना वो डाउन दिखा दिया और उसमें आपको देखने को मिला। अगर ये स्ट्रॉन्ग नहीं होता तो इसके अंदर भी दस परसेंट का लोअर सर्किट या और ज़्यादा गिरावट देखने को मिल जाती। ये भी मिड कैप के अंदर आते हैं, इनके अंदर भी तेज़ी अच्छी खासी हो चुकी है। और आप देखें तो जहाँ जहाँ तेज़ी हो गई थी वहाँ वहाँ बहुत ही बुरा हाल था उस दिन, कुछ एक घंटे के लिए, डेढ़ घंटे के लिए बहुत बुरा हाल हो गया था। तो वो यहाँ पर एक नोट करने वाली बात है। तो जो जो नहीं गिरे वो अपनी स्ट्रांगनेस को दिखा रहे हैं। अब ये एक डाउन साइड इन्होंने देखी, लेकिन इतनी बड़ी डाउन साइड नहीं थी जितना कि यहाँ पर जो है ना बाकी स्टॉक्स में देखने को मिला है। तो वो यहाँ पर हालांकि डाउन साइड तो थी, वो एक आपके लिए एक अपॉर्चुनिटी लेकर आया है और वो चार्ट पर दिखाई भी दे रहा है वीकली और वन डे की कैंडल स्टिक पर, तो वो मैं आपको दिखाऊंगा। लेकिन यहाँ पर मिड कैप की गिरावट से आप उधर उभरते हुए यहाँ पर जो है वो थोड़ा सा नजर आएंगे। और ये गिरावट देखिए इसलिए भी हुई थी क्योंकि आप ऑलरेडी एक हाई वैल्यूएशन पर है। एक्चुअल में ये दोनों स्टॉक हाई वैल्यूएशन पर, मैं आज से नहीं, मैं आपको बता चुका हूँ बहुत पहले, जब ये आपका हज़ार रुपये हज़ार एक सौ बीस, एक हज़ार बीस के आसपास का लेवल था, तो वो मैंने आपको बताया था उधर की तरफ, तो वो हम एनालिसिस जो है वो कर चुके हैं। तो यहाँ पर आपका दोनों कंपनियों को जेवीएम ऑटो और olectra, इन दोनों को प्रीमियम दिया गया है। और olectra को देखिए प्रीमियम आप मानिए क्योंकि ये प्योर ईवी स्टॉक है, इसके अंदर सिर्फ और सिर्फ ईवी भरा हुआ है, इसके अंदर और कोई दूसरा काम है ही नहीं। तो ये जो भी करें वो इलेक्ट्रिक व्हीकल में ही करेंगे, ये इंपॉर्टेंट है। एक और अच्छी बात यह है कि यहाँ पर जो इनके पार्टनर हैं यानी BYD, उन्होंने कार लॉन्च कर दी है इलेक्ट्रिक व्हीकल। तो उसके ऊपर हम संडे के दिन, सैटरडे के दिन बात करेंगे कि क्या होना चाहिए आगे, तो वो हम देखेंगे। लेकिन फिलहाल जो है आप ये देखिए कि हाई वैल्यूएशन के चलते कहीं ना कहीं एक करेक्शन देखना पड़ा और वो करेक्शन जो है वो फिल भी हो रहा है धीरे धीरे। तो यहाँ पर ये देखिएगा। लेकिन जरा आप आपके कॉम्पिटिटर जो जेवीएम ऑटो है वो पंद्रह सौ छः पॉइंट पचानवे के लेवल पर पहुंच गए, ऑल टाइम हाई के बिल्कुल तकरीबन तकरीबन पास में, ऑल टाइम हाई के बिल्कुल तकरीबन पास में, ऑलमोस्ट पाँच परसेंट या चार परसेंट का ही दूरी रह गई है। और olectra में ऑलमोस्ट अगर आप देखें आप बारह सौ के लेवल पर भी नहीं है, ऑलमोस्ट बारह सौ के कुछ है, थोड़ा सा इंचअप है, लेकिन आपको चलना पड़ेगा ऑलमोस्ट यहाँ पर जो है पंद्रह से अट्ठारह परसेंट, तब जाकर यहाँ पर जो है जेवीएम ऑटो के बराबर पहुंच पाएंगे आप ऑल टाइम हाई, ये समझिए। तो अभी आपके में एक बड़ा डिस्काउंट पर काम कर रहा है olectra, लेकिन जेवीएम ऑटो में वो डिस्काउंट नहीं देखने को मिल रहा है, तो ये एक अच्छी बात है। तो यहाँ पर कमाने का मौका भी अगर मिलने पर आया तो वो एक अच्छा खासा आपको यहाँ पर पैसा बनाकर भी देगा, तो वो एक फिक्र मत करिए, वो नए लोगों के लिए एक्चुअल में जिन्होंने मौका यहाँ पर जो है पा लिया है या फिर यहाँ पर जो है अपनी पहले से ही एक पोजीशन बना के रखे हैं हज़ार एक, एक हज़ार बीस के लेवल से या एक हज़ार तीस के लेवल से, जिन्होंने एक गिरावट पर मौका उठाया था, तो वो यहाँ पर एक कहीं ना कहीं बेनिफिट उठाते हुए नजर आएंगे अगर ये ऑल टाइम हाई की तरफ दौड़ता हुआ नजर आया। तो अभी यहाँ पर जो है एक बारह सौ चौरासी और बारह सौ सत्तर ये एक रेजिस्टेंस लेवल है, जोन है आपके, ये ये आपका चौदह रुपये का एक जोन बनता हुआ नजर आएगा ऊपर। इसको पार कर दिया यानी समझिए, क्योंकि आप समझ सकते हैं ये तीन टॉप हैं, आप देखिए बहुत बड़ी बात है ये, किसी भी चार्ट पर अगर आप देखेंगे तो सीधे सीधे आप दिखा सकते हैं कि हाँ भैया कुछ यहाँ पर जो है अभी डामाडोल सी गाड़ी लग रही है, तो वो यहाँ पर ये कैंडल बता रहे हैं कि हाँ भैया जो टॉप है वो एक रेजिस्टेंस लेवल बन चुका है और ये आसानी से पार नहीं होगा, लेकिन जब भी पार होगा अच्छा खासा होगा। सपोर्ट की बात करें, सपोर्ट कहाँ पर बहुत ही बढ़िया सपोर्ट लिया है। अगर कैंडल स्टिक चार्ट के हिसाब से देखें वन वीक का, और आप वन डे का भी दिखाता हूँ अभी, लेकिन यहाँ पर आप देखिए सपोर्ट लिया है ग्यारह सौ, ग्यारह सौ सैंतालीस, ग्यारह सौ पचास एक्चुअल में ग्यारह सौ पचास रुपये के लेवल से, ग्यारह सौ पचास रुपये के लेवल से यहाँ पर सपोर्ट लिया है। तो ग्यारह सौ पचास का लेवल जो है वो बहुत ही इंपॉर्टेंट अभी इस वक्त मायने रखेगा olectra के अंदर, तो ये ध्यान रखिएगा। इसके साथ साथ यहाँ पर अगर आप देखें तो नेक्स्ट सपोर्ट जो है ना वो ग्यारह सौ बीस का बनता है, ग्यारह सौ बीस। अब चलते हैं वन डे की कैंडल स्टिक चार्ट पूरी तरीके से देखते हैं। तो सबसे पहले तो ये कि वन डे की कैंडल स्टिक चार्ट देखिए, ये ट्रेंड लाइन है, ये जो लाइन आपको दिख रही है इस ट्रेंड लाइन कहते हैं। और ट्रेंड लाइन पर देखिए किस तरीके से सपोर्ट लिया, ये मई के बाद का है, मई के बाद से देखिए किस तरीके से एक ट्रेंड लाइन सपोर्ट लिया। और अब इस वक्त जो आपका जो लो लगा था ग्यारह सौ पचास का, वो इस जगह देखिए उसी लाइन से सपोर्ट लेता हुआ नजर आए जहां से पहले दो बारी हो चुका है। तो ये ट्रेंड लाइन जो है ना उसके हिसाब से जो है वो स्टॉक थोड़ा सा रन कर रहा है, तो ये एक अच्छी बात है हमारे सामने। तो इसीलिए कहीं ना कहीं जहां से ये घूमा है ना ग्यारह सौ पचास, ग्यारह सौ सैंतालीस, ये लेवल इंपॉर्टेंट है, क्योंकि ट्रेंड लाइन यहाँ पर कह रहे हैं, ये मैं अपने मन से नहीं कह रहा हूँ, ये ट्रेंड लाइन जो आप ड्रॉ करेंगे उसके हिसाब से ये लेवल निकल रहे है और उधरी से ये गिरावट खत्म हुई है और उधरी से ये घूमा है। तो क्या ये बॉटम बन चुका है? ये बॉटम अगर बन गया होगा तो ये जो हाई रेजिस्टेंस लेवल अभी बने हैं ना, ये तीन टॉप ग्यारह बारह सौ चौरासी, ये क्रॉस हो जाएगा, मैटर ऑफ टाइम, लेकिन ये क्रॉस होगा। और थोड़ा सा और कंफर्म करेंगे तो ये है वन वीक की कैंडलस्टिक चार्ट, एक एक हफ्ते की कैंडलस्टिक चार्ट है। ये देखिए आपके सामने ट्रेंड लाइन वहीं से सपोर्ट लेते हुए नजर आए। आ, ये आज ही हफ्ते की बात है, इसी हफ्ते की बात है। देखिए किस तरीके से उसी लेवल से बिल्कुल ट्रेंड लाइन से ही सपोर्ट लेता हुआ नजर आए, जहां से ये कैंडल लिए, जहां से आप इधर लिए। तो ये आपके सामने चल रहा है olectra के चार्ट पर। तो कहीं ना कहीं ये संदेश है कि बॉटम कहीं ना कहीं बन चुका है। लेकिन क्या होगा अगर ये लेवल टूट जाए? देखिए अगर ये लेवल टूट जाए, ट्रेंड लाइन टूट जाए, और ट्रेंड लाइन अगर टूट गई ना और उसके नीचे चलना स्टार्ट कर दिया, वॉल्यूम में इंक्रीज आ गया, तो कहीं ना कहीं ये डाउन साइड अच्छी खासी पकड़ सकता है। तो वो यहाँ पर टाइम करेक्शन होगा फिर, तो वो देखना पड़ेगा। लेकिन फिलहाल जो है सपोर्ट लेकर हम घूम गए हैं और अगर वाकई में बॉटम बन गया है तो हम फिर बारह सौ चौरासी की तरफ कहीं ना कहीं हम जाते हुए दिखाई देंगे। और जेबीएम ऑटो रन अप कर रहा है, तो वो यहाँ पर उसको थोड़ा सा एक पकड़ना है, तो ये इंपॉर्टेंट है। सो उम्मीद है आपके सामने ये रहा olectra का चार्ट एनालिसिस और आपके सामने थोड़ा सा थोड़ा सा एक एनालिसिस जो कि उस दिन क्या हुआ मिड कैप की गिरावट में, वो यहाँ पर आपके सामने। तो अभी 18%, 15 से 18% आप दूर हैं अपने ऑल टाइम हाई से। तो अगर कोई नए यहाँ पर निवेशक बने हैं जिन्होंने olectra को आज बाई किया है या कुछ दिन पहले बाई किया है, तो आप स्टॉप लॉस लीजिए और यहाँ पर, यहाँ पर ना आप अपना जो स्टॉप लॉस है वो जो इम्पोर्टेंट लेवल अभी बने हैं 1150 उसके नीचे रखो। सीधी सी बात है, वो लेवल नहीं टूटेगा आसानी से, और अगर टूटा तो फिर यहाँ पर जो है एक अच्छी खासी गिरावट भी कहीं ना कहीं आ सकती है, तो पॉसिबल है। तो आप जो है थोड़ा सा इसके बारे में भी स्टडी करिए और मुझे लगता है कि ये लेवल्स जो है वो जो सपोर्ट बना है वो सपोर्ट काम आना चाहिए, लेकिन अगर टूटता है तो कहीं ना कहीं गिरावट बनेगी। तो आप प्लीज़ इसके बारे में एक और बार स्टडी कर लीजिए। तो आपका क्या कहना है इसके ऊपर कमेंट सेक्शन में कहिए और अब वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों।